ग्रहों की दुनिया में हर बदलाव का असर हमारे जीवन पर पड़ता है और जब बात ग्रहों के राजकुमार बुद्ध की हो तो इसका प्रभाव और भी खास होता है अगस्त की शुरुवात में पांच अगस्त को बुद्ध ग्रह सिंग राशी में वक्री हो रहे हैं और यह तीन राशियों के लिए खत्रे की घंटी है कौन सी हैं ये तीन राशिया चलिए जानते हैं देवगर के जोतिशाचार्य पंडित नंकिशोर मुद्गल से पंडित नंकिशोर मुद्गल बताते हैं कि बुद्ध ग्रह, बुद्धी और वानी के कारक है जब ये वक्री होते हैं तो ये विशेश रूप से सिंग, व्रिश्चिक और मकर राशियों पर नकारात्मक प्रभाव डालते हैं सिंग राशी वालों के लिए यह समय सतर्क ताका है आर्थिक मामलों में सावधानी बढ़तें, किसी को उधार देने से पहले दो बार सोचें अनावशक खर्चों से बचें, क्योंकि ये आपको परेशानी में डाल सकते हैं जीवन में उतार्चधाव का माहौल रहेगा और वाद विवाद से दूर रहें नहीं तो कोटक चहरी के चक्कर काटने पढ़ सकते हैं व्रिष्चिक राशी वालों को भी सतर्क रहने की जरूरत है रिष्टों में खटास आ सकती है, इसलिए अपनी वानी और गुस्से पर काबू रखें व्यक्तिगत जीवन में अतीत की कोई बात सामने आ सकती है और परिवार में किसी सदस्य की सेहत खराब हो सकती है खर्च बढ़ने के कारण मन परेशान रहेगा और प्रेम संबंधों में असफलता का सामना करना पढ़ सकता है मकर राशी वालों के लिए भी बुद्ध का वक्री होना नकारात्मक प्रभाव लाएगा जीवन काफी भागदोर भरा रहेगा और कारोबार के सिलसले में लंबी और खर्चिली यात्राएं करनी पढ़ सकती है चोटी चोटी बातों पर जीवन साथी के साथ वाद विवाद हो सकता है और कुछ मित्र विश्वासखात कर सकते हैं किसी पर भी आख मुन कर भरोसा न करें और व्यापार में धन निवेश करने से पहले सोच समझ कर निरनै लें तो ये हैं वो तीन राशिया जिन पर बुद्ध के वक्री होने का सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ेगा इन दिनों सतर्क रहें और सही निरनै लें ताकि आप इस नकारात्मक प्रभाव को कम कर सकें ग्रहों की चाल हमेशा बदलती रहती है और इसके साथ हमें भी अपने कदम सोच समझ कर उठाने चाहिए जुड़े रहें और हमारे साथ ग्रहों की हर छोटी बड़ी खबर पाते रहें लोकल 18 के लिए देवघर से परमजीत सिंग की रिपोर्ट